बेटा इस एनिमेशन में हम ये देखेंगे कि डीएनए से आरएनए कैसे बनता है और डीएनए से आरएनए बनने के प्रोसेस को आप जानते हैं कि ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। अभी आपने डीएनए देखा और डीएनए पे आपको पार्ट दिखाई दे रहे हैं जो कि कहलाते हैं जीन्स। ठीक, ये आपको दिख रहा है ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है। अब इसमें आपको दो रीजन दिखाई दे रहे हैं, एक दिख रहा है प्रमोटर रीजन और एक होता है टर्मिनेटर रीजन। तो डीएनए में दो स्ट्रैंड होते हैं, एक होता है टेम्पलेट स्ट्रैंड और एक होता है कोडिंग स्ट्रैंड। तो जिस स्ट्रैंड से एमआरएनए की सिंथेसिस होती है उसको हम बोलते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड। तो ये आपको दिखाई दे रहा है कि ये जब आरएनए बन जाएगा तो उसी आरएनए से फर्दर प्रोटीन भी बनेगी। अब आप इसमें देख रहे हैं, इस पार्ट में आप ये देख रहे हैं कि एक तरफ, एक तरफ तो आरएनए बन रहा है और दूसरी तरफ उसी आरएनए से प्रोटीन भी फर्दर बनती चली जा रही है। आरएनए में आप देख रहे हैं कि नाइट्रोजनस बेसिस जुड़ते चले जा रहे हैं, लेकिन आरएनए आपको मालूम है कि आरएनए होता है सिंगल स्ट्रैंडेड। फिर दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि एमआरएनए राइबोसोम पर मूव कर रहा है और अमीनो एसिड एक के बाद एक जुड़ते चले जा रहे हैं। इसको हम नेक्स्ट एनिमेशन में देखेंगे। अब यहाँ पर आ जाइए कि डीएनए का आपको डबल स्ट्रैंडेड यहाँ पर हेलिक्स स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। अब ये डीएनए में आपको दिख रहे हैं कि दो स्ट्रैंड है। अब ये देखिए एक बड़ा सा एंजाइम आया जिसको हम बोलते हैं आरएनए पॉलीमरेज। अब सबसे पहले आती है सिग्मा यूनिट और सिग्मा यूनिट के बाद आता है RNA polymerase. Initiation stage, elongation और टर्मिनेशन, तीन स्टेजेस होती हैं। तो अब ये दिखाई दे रहा है यहाँ पर प्रमोटर रीजन। अब प्रमोटर रीजन पर ही जाकर क्या होगा, आरएनए पॉलीमरेज अटैच होता है। अब आरएनए पॉलीमरेज इस पर बढ़ता चला जाता है तो जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है, जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है उससे क्या चीज़ें होंगी, उससे सामने एमआरएनए बनता चला जाएगा। अब आपको दिख रही है ये नाइट्रोजनस बेसिस हैं, तो ये समझो कि आरएनए पॉलीमरेज जो है वो क्या करता है, एक मैग्नेट की तरह एक्ट करता है और वो नाइट्रोजनस बेसिस को अट्रैक्ट करता जाता है फर्दर जो कंप्लीमेंट्री बेस पेयर है। कंप्लीमेंट्री का मतलब आप जानते ही हैं कि ए के सामने टी और जी के सामने सी बेसिस आती जाएंगी। तो यहाँ पर टी ना आकर यू आता है, यूरेसिल होती है ना आरएनए में। अब ये टर्मिनेटर रीजन पे पहुंच जाता है तो टर्मिनेटर रीजन पर होता है रो फैक्टर। तो सिग्मा से शुरू करो, रो से रोको। तो रो पर क्या होता है कि ये जो M R N A strand बन चुका है वो इससे अलग हो चुका होता है। ठीक, तो आपने ये देखा पूरा प्रोसेस जो है आरएनए ट्रांसक्रिप्शन का यहाँ पर दिखाया गया है। अब ये रीजन्स को दिखा रहे हैं कि इसमें क्या होते हैं कि जो यूकैरियोटिक डीएनए होता है उसमें एक्सॉन और इंट्रॉन दो चीज़ें होती हैं। तो इंट्रॉन किसी भी चीज़ को फर्दर कोड नहीं करते, मतलब उससे कोई प्रोटीन नहीं बनता, एक्सॉन ही वो पॉइंट्स होते हैं, वही सेगमेंट होते हैं जिनसे क्या होती है, जिनसे प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। तो उनको हम बोलते हैं कि ये कोड करते हैं, और लेकिन इंट्रॉन किसी भी चीज़ को कोड नहीं करते। अब ये काम की चीज़ नहीं है तो उसको क्या करोगे, उसको हटाना ही ना। तो स्प्लाइसोसोम नाम की प्रोटीन्स होती हैं और ये करीब पांच तरह की प्रोटीन्स होती हैं जो कि क्या करते हैं, इंट्रॉन को इस आरएनए स्ट्रैंड से रिमूव कर देते हैं और इस प्रोसेस को बोलते हैं processing, processing of mRNA. ठीक बेटा, ये चीज़ आपको दिखाई दे रही है कि एमआरएनए हमारा इंट्रॉन से रिमूव हो चुका है, इंट्रॉन इसमें हट चुके हैं, पूरा स्मूथ एमआरएनए दिखाई दे रहा है। और प्रोकैरियोटिक में, प्रोकैरियोटिक में जो होते हैं इंट्रॉन नहीं होते हैं, लेकिन जो यूकैरियोटिक होते हैं उनमें इंट्रॉन होते हैं, तो इंट्रॉन का रिमूवल उसमें हो जाता है। ठीक, तो चीज़ें समझ गए। फर्दर चीज़ें हम पढ़ेंगे प्रोटीन सिंथेसिस में।